हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों मैं आपको इस video में बताऊंगा कि जो icv होता है, जो अलार्म वाल्व होता है, icv जिसको बोलते हैं, इंटरनल इंटरनल कंट्रोल वाल्व होता है वो, उसके बारे में मैं बताने जा रहा हूं आपको कि उसका ये कैसे इंस्टॉल होता है और ये कैसे, इसका क्या काम है, इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है इसका, और इसका लाइन में कहाँ पे लगना चाहिए और लगने से पहले फिटिंग्स वगैरह भी इसमें कैसे आनी चाहिए, उसका यू बनता है वो भी दिखा कैसे होता है, वो वो सारे मैं बनाने वाला दिखाने वाला हूँ आपको इस video में। आप वीडियो को पूरा अंत तक देखें। दोस्तों देख रहे हैं आप, ये है जब पानी जब icv से आता है, पास होता है, तो ये एक अलार्म समझिए इसको। ये इस तरह से कुछ आवाज़ आता है जब पानी इससे फ्लो, इस पाइप से फ्लो होना शुरू होता है। जब इस पाइप से पूरा फ्लो होता है पानी तो ये एक आवाज़ आता है इससे। तो ये उसके लिए है, यानी एक अलार्म है ये कि इससे जो कहीं स्प्रिंकलर ब्लास्ट किया है तो उससे पानी निकल रहा है, ड्रेन हो रहा है, पानी निकल रहा है, तो जिसकी वजह से ये icv एक्टिव हो गया है, यानी icv ऑन हो गया, icv से पानी जा रहा है। तो ये इस तरह का ये फिटिंग है, यानी ये ये icv ऐसे करके ये पानी इससे होते हुए ऐसे इससे आता है और इससे से भी होके होते ऐसे आता है। और दूसरा ये दोस्तों ये गेट वाल्व है, इसका गेट वाल्व है, ये पूरा पूरा फिटिंग्स गेट वाल्व है। और गेट वाल्व यहाँ पे इसका ऐसे ड्रेन है, यानी जब ये हम लोग ये वाला जो पाइप है, यानी पंप रूम का जो पानी ड्रेन करेंगे इसी से करेंगे। पंप रूम से जो पानी आता है इसी से हम लोग इसको कहीं अगर मेंटेनेंस है तो इसको यहाँ से ड्रेन करेंगे हम लोग। तो ये इसका गेट वाल्व है और ये ड्रेन लाइन है और ये यूनियन वगैरह है, जगह जगह गेट गेट वाल्व, ये छोटा छोटा गेट वाल्व दिया हुआ है, ये गेट ये भी यूनियन है। इस तरह से ये अलार्म वाल्व पे आया हुआ है ये। और अलार्म वाल्व से पानी यहाँ से निकलेगा, ये कुछ इस तरह से है, ये यहाँ से अलार्म वाल्व पे पानी यहाँ से निकलेगा। जब इस पे पानी आएगा, यहाँ से पानी आएगा, पानी आने के बाद इससे होते हुए यहाँ से ये निकलता है। दोस्तों ये ये जो अलार्म वाल्व है, जो अलार्म वाल्व या जो icv है, ये जो गेज है, ये गेज ये अभी देखिए ये कांटा हिल रहा है, ये ऑन भी हो रहा है, यानी इससे पानी जा रहा था अभी। तो कहीं पे लाइन में थोड़ा सा पानी ड्रॉप होता है, प्रेशर ड्रॉप होता है, तो इससे पानी पास होता है। तो इस तरह से ये इसका काम होता है। दूसरा ये है कि ये देखिए ये जो गेज है, ये पंप रूम से, यानी यहाँ से जो ये गेज दिख रहा है आपको, ये गेज में प्रेशर दिख रहा है, ये दस ग्यारह बारह तेरह तेरह के जी प्रेशर हमारा ये पंप रूम तक का है। यानी इसमें दो पार्ट है, ऐसे भी यहाँ यहाँ से इधर एक यानी चेक वाल्व भी लगा हुआ है, इसमें वाल्व चेक वाल्व लगा हुआ है, यानी यहाँ से इधर अलग प्रेशर होगा और यहाँ से इधर पंप रूम का प्रेशर, यहाँ से इधर स्प्रिंकलर लाइंस का प्रेशर है, तो इसका अलग प्रेशर होगा और इसका अलग प्रेशर होगा। तो पंप रूम तक का प्रेशर हमारा ये तेरह के जी प्रेशर पंप रूम तक का है और हमारा प्रेशर ये लगभग चौदह के जी प्रेशर हमारा स्प्रिंकलर लाइन्स तक का है। स्प्रिंकलर हेडर में जो ये इस वाले लाइन का इस वाले लाइन का पूरा प्रेशर है। ये ये पूरा जो लाइन गया है ये पूरा ये पूरा लाइन का प्रेशर है, ये ये पूरा लाइन का प्रेशर है। ये यहाँ पे टावर तक चला गया है। यहाँ पे check valve लगा हुआ है, ये check valve खुलता है ऐसे करके, फिर ये नॉर्मल ऐसे रखता है, ऊपर का पानी प्रेशर प्रेशर होने की वजह से दबा के रखता है। और जब पानी प्रेशर इधर से पास होता है, यहाँ तो जो ही प्रेशर कम होगा तो ये खुलना शुरू हो जाएगा, check valve इस तरह से खुल जाएगा। इसका स्ट्रक्चर कुछ है, आगे वीडियो में मैं दिखाऊंगा इसका स्ट्रक्चर कि ये कैसे खुलता है कैसे बंद होता है।
जब स्प्रिंकलर लाइन का प्रेशर कम होता है तो ये इसी तरह से ये अंदर का जो प्लेट है ये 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 ओपन होता है और पानी पास होना शुरू हो जाता है। ये जो अंदर का प्लेट है यही यही check valve है, यही दो पार्ट में बट के रखा है उसको।
तो ये इस तरह से खुल जाएगा और ये पानी इधर से पास होना शुरू हो जाएगा। और जब पानी पास नहीं होगा तो फिर यहाँ पे ये ऐसे पूरा होल्ड करके रखेगा प्रेशर को, यानी इधर का प्रेशर होल्ड करके रखेगा ये। और इसका कुछ स्ट्रक्चर फिटिंग्स का कुछ ऐसा है, आपको दिखाऊंगा मैं, दिखाता हूँ मैं आपको ये फिटिंग्स। ये कुछ you type का हम बनाते हैं इसमें, ये देखिए मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। एक ये देखिए you type का है, है you type का है कुछ इस तरह से।
ये you pressure को होल्ड करने के लिए दिया जाता है।
देखिए ये एक you type का बना देते हैं, ये बटरफ्लाई भी लगा हुआ है इसमें, इस तरह से एक होल्ड करने के लिए एक सप्लीमेंट्री दिया हुआ है इसमें, हम देते हैं हम लोग। इस तरह से यू बना करके फिर ये आगे पूरा लाइन चला गया है, ये टावर तक चला गया है। दोस्तों इसमें एक चीज़ एक चीज़ ऐसा है कि इसमें पंप रूम से भी हम लोग ड्रेन, पंप रूम का भी और स्प्रिंकलर लाइंस का भी इसमें जो अलार्म वाल्व है इसमें जाता है। तो ये पंप, ये वाला जो ये है यूनियन है, ये जो ऐसे गया है कनेक्शन, ये पंप रूम का है। और यहाँ check valve लगा हुआ है, check valve से ऊपर जो हमारा प्रेशर होल्ड है ये वहाँ से भी हम इसको ले सकते हैं, क्योंकि दोनों जगह गेट वाल्व दिया हुआ है, एक ये ऐसे दिया हुआ है, एक यहाँ दिया हुआ है, इसे यहाँ भी देंगे, तीन चार तीन इस दिया हुआ है, एक इधर से भी दिया हुआ है, जो यहाँ पे जो check valve लगा हुआ है इससे ऊपर का भी है, ऊपर का पार्ट है, और check valve से नीचे भी, यानी ये पंप रूम का है और ये स्प्रिंकलर लाइंस का है। तो इससे भी हम पानी जा सकता है और इससे भी जा सकता है। ये ये जो वाल्व लगा हुआ है इसको हम क्लोज करके रख सकते हैं इस तरह से करके। तो ये इस तरह का दोनों तरफ से है। ये एक्चुअली डिलीवरी वाल्व, ये जो ये जो icv है, ये जो अलार्म वाल्व है, अलार्म वाल्व ये मॉडल ए का है, न्यू एज मेक है और मॉडल ए है।